दोस्तों, आज मैं शेयर करूंगी कछुए की अंगूठी क्यों पहननी चाहिए, उसके क्या लाभ हैं, किन लोगों को कछुए की अंगूठी पहननी चाहिए, जीवन में इसका क्या महत्व है कछुए की अंगूठी पहनने का। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बता दूं। नमस्कार दोस्तों, मैं वीना गौतम। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? अगर पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, शास्त्रों में भिन्न भिन्न प्रकार की अंगूठियां पहनने तथा माला धारण करने के महत्व को बताया गया है और उसके अनुसार ही कोई भी इंसान इनको धारण कर सकता है। आजकल कछुए वाली अंगूठी को लोग बहुत पहन रहे हैं, जिनमें से कुछ इसको फैशन के तौर पे पहन रहे हैं और कुछ वास्तुशास्त्र के अनुसार। यह बात सच है कि जो व्यक्ति इसको वास्तुशास्त्र के अनुसार पहनते हैं उनको निसंदेह उनके जीवन में सुख शांति मिलती है और इस अंगूठी के लाभ भी मिलते हैं। बहुत से ऐसे फिल्म स्टार भी हैं जो कछुए वाली अंगूठी को धारण करते हैं ताकि उनका करियर अच्छा बना रहे। कछुए के अंगूठी पहनने के मैं कारण बताऊंगी। शास्त्रों के अनुसार कछुए वाली अंगूठी को अत्यधिक शुभ माना गया है। ऐसा कहते हैं कि यह अंगूठी इंसान के जीवन में कई दोषों को शांत कर देती है। जो भी व्यक्ति इस अंगूठी को पहनता है उसका आत्मविश्वास काफ़ी बढ़ जाता है और वह धैर्यवान भी बन जाता है। हम सभी जानते हैं कि कछुआ भगवान विष्णु का अवतार है और इसके सहयोग से ही भगवान विष्णु ने सागर का मंथन किया था। दोस्तों, इस अंगूठी को पहनने से फ़ायदे भी होते हैं और जीवन में ठहराव और सौम्यता भी आती है। कछुआ पानी के अंदर रहने वाला जीव है और इसलिए अगर आप इसे अंगूठी में धारण करके पहनेंगे तो आपके जीवन में ठहराव और शीतलता आएगी। वास्तव में कछुए को उन्नति और सकारात्मक का प्रतीक माना जाता है। इसी कारण से ज्योतिष इसे पहनने की सलाह देते हैं। यदि आपको बहुत अधिक गुस्सा आता है और जीवन में हमेशा उथल-पुथल रहती है तो आपके लिए इसे पहनना बेहद अच्छा और शुभ होगा। स्वास्थ्य के लिए भी बहुत ही लाभदायक है ये। अगर आपने कछुए वाली अंगूठी धारण की हुई है तो आप स्वस्थ जीवन जियोगे और बहुत ही कम बीमार रहोगे। इसको पहनने वाला व्यक्ति हर समय अपने काम में व्यस्त रहता है और इसलिए उसके मन में किसी प्रकार की नकारात्मक सोच के लिए समय ही नहीं रहता। व्यक्ति की नकारात्मक सोच ही उसे बीमार करने का कारण बनती है। कछुए की अंगूठी पहनने से घर में पैसों की कमी भी नहीं रहती है। इस अंगूठी को पहनकर कोई भी व्यक्ति अपने जीवन की परेशानियों को समाप्त कर सकता है। इसके अलावा इसको पहनने के बाद ज़िंदगी में फिर कभी पैसों की कमी नहीं होती है। शास्त्रों के अनुसार यदि इस अंगूठी को पहनकर कोई काम किया जाए तो काम में कामयाबी मिलती है। ये तीन अक्षर वाले कछुए की अंगूठी कभी ना पहने। वैसे तो कछुए की अंगूठी को शास्त्रों में पहनना अत्यंत शुभ बताया गया है और ज्योतिषी भी इसको पहनने की सलाह देते हैं, लेकिन फिर भी हर व्यक्ति इस अंगूठी को धारण नहीं कर सकता है।
जिन अक्षर वाले लोगों को इस अंगूठी को पहनना वर्जित है, वे इसको ना पहने, क्योंकि यदि वह इसको पहन लेंगे तो उनको इसके लाभ नहीं मिलेंगे, बल्कि उल्टा उनके जीवन में परेशानी और कठिनाइयाँ आने लगेंगी। पी, के और एम अक्षर के नाम वाले लोगों को भूले से भी कछुए की अंगूठी नहीं पहनना चाहिए। यदि इन तीनों नाम वाले अक्षर के लोग इस अंगूठी को धारण करेंगे तो उनके जीवन में किसी भी काम में सफलता नहीं मिलेगी। जिस कार्य को भी वे करेंगे उसको उनमें नुकसान ही मिलेगा। इसलिए यदि किसी व्यक्ति ने कछुए वाली अंगूठी पहन रखी है तो आप इसको देखा देखी फैशन के तौर पर इस अंगूठी को ना पहने, क्योंकि इस अंगूठी को धारण करने के बाद आपको बहुत अधिक हानि मिल सकती है। दोस्तों, इन तीन राशियों को भी इस अंगूठी को नहीं पहनना चाहिए। मीन, कर्क और वृश्चिक राशि के लोगों को भी इस अंगूठी को पहनने से बचना चाहिए। इसका मुख्य कारण यह है कि इन सभी तीनों राशियों का जल तत्व से मेलजोल होता है, इसलिए इसे पहनने से शीत प्रकृति बढ़ जाती है और इसका नकारात्मक प्रभाव पहनने वाले व्यक्ति के स्वास्थ्य पर पड़ने के साथ साथ मन पर भी पड़ता है। यदि आप इसको धारण करते हैं तो आपको व्यापार और नौकरी में भारी हानि हो सकती है। इसके साथ साथ आपके जीवन में हमेशा किसी न किसी परेशानी समस्या से जुड़ना पड़ सकता है। इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि यदि आपको राशि मीन, कर्क और वृश्चिक में से कोई एक है तो आप कछुए वाली अंगूठी पहनने से परहेज करें। अगर दोस्तों आपके व्यापार में निरंतर बाधाएं उत्पन्न होती रहती हैं और आप व्यापार में घाटा खाते रहते हैं तो कछुआ रिंग पहनने से आपको फ़ायदा होगा। इससे आपका व्यापार एक बेहतर स्थिति में आ जाएगा। अगर आप उन लोगों में से जिन्हें खुद पर ही संदेह होना लगता है और खुद पर ज़रा भी विश्वास नहीं रखते हैं तो आपके लिए कछुआ रिंग पहनना लाभदायक हो सकता है। इसके ज़रिए आपका आत्मविश्वास अच्छा होगा। दोस्तों, कुछ लोगों का जीवन जो है केवल धन के अभाव में ही गुजरता है और धन की कमी उन पे जीवन भर बनी रहती है। आप कछुआ रिंग को ज़रूर धारण करें अगर जिनका जीवन इस तरह से है, इसके ज़रिए आपकी ओर धन आकर्षित होगा। ऐसे लोग जिनके घर या जीवन में अक्सर कलेश की स्थिति बनी ही रहती है, वे लोग भी कछुआ रिंग को पहन सकते हैं। कछुआ रिंग पहनने से उनके जीवन का यह कलेश शांति में तब्दील हो जाएगा। अगर आप कछुआ रिंग पहनने के बारे में विचार कर रहे हैं तो ध्यान रहे कि इसे पहनने के लिए सही तरीका ही अपनाएं। अगर आपने कछुआ रिंग पहननी है तो आइए जानते हैं इसको पहनने के कुछ खास ज़रूरी बातें हैं जो मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। कछुआ रिंग पहनने से पहले आपको ये स्टेप करने होंगे। सबसे पहले कोशिश करें कि कछुआ रिंग चांदी या सोने की ही बनवाएं। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सिंह और तुला राशि के जातक कुंडली दिखाकर ही ये अंगूठी धारण करें। कछुआ अंगूठी धारण करते समय ध्यान रखें कि कछुए का मुंह पहनने वाली की तरफ हो, इससे धन आपकी ओर आकर्षित होता है। वहीं अगर कछुए का मुंह विपरीत दिशा में होगा तो इससे आर्थिक नुकसान होता है। अंगूठी सीधे हाथ की बीच वाली उंगली यानी मध्यमा उंगली या फिर साथ वाली तर्जनी उंगली में ही धारण करनी चाहिए। अंगूठी को सिर्फ शुक्रवार के दिन ही धारण करें।
दोस्तों, कछुआ अंगूठी बनवाते समय ध्यान रखें कि कछुए की पीठ पर श्री गुदवा लें। श्री आपके मुंह की तरफ लिखा हो। कई बार लोग इसे पहनने के बाद बात करते करते घुमाते रहते हैं, ऐसा करने से बचें। विपरीत दिशा में मुंह घूम जाने से आपको धन हानि होने लगेगी। अगर किसी कारणवश अंगूठी उतारनी भी पड़े तो इसे उतार कर पूजा घर में माँ लक्ष्मी के चरणों के पास ही रखें। अंगूठी को एक बार उतारने के बाद फिर से पहनने का भी नियम होता है। इसे दूध से भरे कटोरे में डालकर माँ लक्ष्मी के चरणों पर स्पर्श करने के बाद ही पहने। दोस्तों, ये वीडियो यहीं तक थी। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.